नमस्कार, बहुत स्वागत है, देख रहे हैं ज्योतिष ज़रा हटके। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. दिनांक 21 मार्च से 28 मार्च 8 दिन होलाष्टक महाअनुष्ठान करवाने जा रहे हैं। आप सबको पता है कि होलाष्टक होली से ठीक 8 दिन पहले आरंभ होता है। होलाष्टक में इस बार त्रयोदशी का क्षय भी हो रहा है। होलाष्टक तिथि में आप सबके लिए एक ऐसा अनुष्ठान हम करेंगे जो आपको प्रत्येक तरह की तंत्र बाधा, प्रेत बाधा, ऊपरी और किए धरे से सदा सर्वदा के लिए मुक्ति देगा और कवचित कर देगा। आपको कवचित कर देगा, आपको बांध देगा। आप, आप एक, एक अनोखे, उसमें घेरे में आ जाएंगे, आप पर फिर असर नहीं करेगा। किन लोगों पर यह प्रभाव हो सकता है, क्या है उसके लक्षण, इसके लिए हमने अलग से वीडियो डाला हुआ है। आज चर्चा हम कर रहे हैं अपने इस कार्यक्रम में दीपक के विषय में। दीपक के बारे में लोग बहुत सारे कंफ्यूजन पाल लेते हैं, जैसे बत्ती कितनी हो, एक जलती है लेकिन उसमें एक क्रॉस करके और रख दिया जाता है। क्या ये उत्तम है, क्या उपयुक्त है, क्या ये रखना चाहिए? पहला प्रश्न। नंबर दो, दूसरा प्रश्न आता है दिमाग में कि दीपक किस चीज का जलाया जाए, घी का या तेल का। तेल में फिर ऑप्शन आ जाता है, सरसों का तेल, चमेली का तेल। तीसरा आता है कि दीपक किस धातु में जलाया जाए, मिट्टी में, तांबा में, स्टील में, चांदी में, किस में जलाया जाए दीपक। ये सारे प्रश्नों का उत्तर दिमाग में उमड़ घुमड़ करता रहता है कि कैसे हम इसका, अच्छा मन में एक बार कंफ्यूजन आ गया, संदेह आ गया, तो अब क्या करें। भैया देखिए, मैं एक बहुत साधारण सी बात बताऊंगा आपको। बहुत ज़्यादा पूजा पाठ को ना बहुत नियम और निर्देश में बांधना नहीं चाहिए। इट्स कंप्लीटली ऑन योर आस्था, ये आपके विश्वास पर टिका है सबसे ज़्यादा। अगर हम इन चीज़ों को क्षण भर के लिए आडंबर कह दें तो ये अतिशयोक्ति नहीं है। जानते हैं मुझे क्या लगता है, दीपक सिर्फ दीपक है क्या, दीपक क्यों जलाते हैं? मैं कहीं किताबी ज्ञान की बात मैं नहीं करूंगा, आपको पता है कि मैं सिर्फ तर्क पे चलता हूं और तर्क होना चाहिए, वो आपको कन्विंस कर देता है। दीपक एक प्रत्यक्ष देव के रूप में है, एक प्रकाश के रूप में है, एक उजाले के रूप में है और एक प्रमाण के रूप में है। हम अग्निदेव को जैसे साक्षी मान करके अपने जाप को करते हैं, हम मंत्र जप रहे हैं, हे अग्निदेव आप साक्षी हो कि हम ये जाप कर रहे हैं। अग्नि को साक्षी माने, पृथ्वी को साक्षी माने, आकाश को साक्षी माने। तो साक्षी मानने मतलब तुम देख रहे हो, मतलब हमने जिम्मेदारी दे दिया।
इसलिए दीपक अनिवार्य है। दिन की समय पर जब दिन होता है, जब सूरज की रोशनी है आपके आसपास, जब सूर्योदय चल मतलब सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त के बीच का समय, यदि आप दीपक ना भी जलाएं और सूर्यदेव को साक्षी मान लें मन ही मन, तो आपका काम बन गया। तो दीपक की औचित्यता, दीपक की अनिवार्यता, दीपक की आवश्यकता आपने समझ लिया तर्क के आधार पर। कोई भी मंत्र श्लोक, धर्म की बात नहीं करता, कोई भी मंत्र श्लोक आपके अंतरात्मा के अंदर की कलुषता को, गंदगी को साफ करता है और स्वच्छता ही उजाला है। साफ हुई चीज तो दिखने लग गई, इसके ऊपर कालिख थी तो दिख नहीं रहा था। सीधा सा तर्क है, समझ जाएंगे आप बहुत सामान्य भाषा में और मोहब्बत से आपको हम समझाते हैं। समझ गए ना इतना? अच्छा, अब हम आते हैं दिया के बाती पर। आज तक मैं समझ नहीं पाया क्यों। मैं खुद जब पूजन में बैठता हूं तो एक बत्ती रुई वाली लगाते हैं, बड़ी बड़ी फूल बत्ती जो आती है उसको भी मैं तोड़ लेता हूं। अपव्यय <laughs> जब औचित्य हमने बता दिया आपको कि दीपक का उद्देश्य क्या है जलाने का, दीपक का उद्देश्य क्या है। दीपो ज्योति परब्रह्म है, दीपो ज्योति जनार्दन है, आपदाम हरते नित्यम लक्ष्मी वर्षतु। दो चीजें हैं देखिए, अगर आप किसी भी तरह के आडंबर में घुस गए तो आपके लिए उलझने बहुत ज़्यादा परेशान करने वाले हैं। फिर आप इतने कंफ्यूजन आएंगे दिमाग में कि आप सोच ही नहीं सकते। हमको लोग जब पूछते हैं, मैं कहता हूं कि जो मर्जी करिए, क्या है, उलझाना नहीं है अपने आप को, सुलझाना है। हम उलझाते हैं, हम तनाव लेकर के पूजा पाठ करेंगे तो कहां से काम चलेगा, है कि नहीं? तो ये पाप को हरता है। पाप अर्थात अंधकार, पाप अर्थात अंधकार, कलुषता। तो ये ये चीज आपको समझने वाली बात है। हमने जो गृहदीप निर्माण किया है वो भी इसी उद्देश्य से निर्माण किया है कि ये खुद अपने आप में प्रत्यक्ष देव है, इसके लिए आपको ज्यादा कुछ सोचना ही नहीं है। तो दीपक में एक ही बत्ती हम हमेशा लगाए हैं, आपको भी सलाह देंगे एक ही बत्ती लगाइए, ठीक? कोई दो बत्ती क्रॉस फ्रॉस की आवश्यकता नहीं है। क्यों करते हैं लोग मुझे नहीं पता है, आप लोग कहीं पढ़ वढ़ लेंगे तो हमको तर्क भी देंगे, लेकिन मैं उसे मानता नहीं हूँ। वो रत्ती भर उसकी आवश्यकता नहीं, एक ही बत्ती लगाओ, दो रुई की दो बत्ती क्रॉस का ऐसे जरूरत नहीं है।
अच्छा, अब आते हैं कि धातु क्या हो और फिर बताएंगे कि किस तेल का जलाया जाए, घी, चमेली, सरसों। देखिए, धातु के लिए अब यहाँ पर थोड़ा सा वेरिएशन आ जाएगा। अगर आप कोई स्पेशल पूजा करते हैं, जैसे मान लीजिए कि आप सूर्यदेव को दीपक दिखा रहे हैं तो उनका, उनकी, उनकी धातु तांबा है, तो कॉपर का आप ले सकते हैं। ओवरऑल जनरल वे में पीतल सबसे शुभ होगा। अगर आप पीतल का दीपक लेते हैं तो वो सबसे शुभ है। दूसरे नंबर पे मिट्टी का दिया आता है। मिट्टी का दिया चूंकि प्रतिदिन बदलना पड़ेगा, इसलिए उसको माजा माज करके अगर हम यूज करते हैं, कर सकते हैं। वैसे मिट्टी तो सर्वदा शुभ होती है, तो पीतल और मिट्टी का दिया आप इस्तेमाल कर सकते हैं प्रतिदिन पूजन में जलाने के लिए। मांज लीजिए, फिर उसको यूज करिए, मांजिए और फिर पूजन में यूज करिए। तेल के लिए यहाँ फिर मैं एक बात कहूँगा कि जब सामान्य आप कर रहे हैं तो अपनी सामर्थ्य के अनुसार, अगर आपकी, आपके सामर्थ्य में सरसों का तेल है तो आप घी मत खरीदिए। हाँ, अब शनिदेव का स्पेशल जला रहे हैं तो सरसों के तेल का कर दीजिए। हनुमान जी के लिए स्पेशल कर रहे हैं तो चमेली का तेल कर दीजिए। लेकिन नित्य प्रति पूजन में अपनी क्षमता का आप आकलन कर लीजिए। अगर आपको लगता है घी, क्योंकि वहां उद्देश्य सिर्फ एक है, क्या? प्रकाश और प्रमाण, आपकी प्रमाणिकता है, हम आपको साक्षी मान करके पूजन कर रहे हैं। तो अगर आपको लगता, आपकी अपनी क्षमता देखिए, आपकी क्षमता, वो भी इतना नहीं जरूरी है कि भर दीजिए पूरा। कुछ लोग देखते हैं कि तेल एकदम से चूने लग जाता है। पूजन जितनी देर हम कर रहे हैं बस उतनी देर। अखंड दिया का भी हमें कोई सकाम उद्देश्य के साथ अगर अखंड दिया जलाना है तो जलाना है, अदरवाइज मैं उसमें भी मना करता हूं। सामग्रियों का अपव्यय नहीं करना चाहिए। मन में श्रद्धा, सब कुछ उसी पे निर्भर करता है। आडंबर बिल्कुल भी नहीं। आडंबर दिखावा तो सबसे बड़ा पाप है। इस, इस, इससे तो हर किसी को मुक्ति लेनी चाहिए। आडंबर बिल्कुल नहीं, शांति, शालीनता, मजबूती। बहुत बहुत आभार आप लोगों का। उम्मीद करते हैं कि दीपक से संबंधित तमाम जानकारियां आपको मिल गई हैं। और एक बात मैं बता दूं आप लोगों के लिए, संतोष उपाध्याय मेरा नाम है, याद रखिएगा। मैंने अभी एक फिल्म बनाया है, मासूम सवाल। यह फिल्म स्त्रियों के मासिक धर्म के ऊपर है। एक चौदह वर्षीय कन्या की कहानी है, जिसमें हमने एक वर्डिक्ट निर्मित किया है, एक निर्णय निर्मित किया है कि स्त्री मासिक धर्म में अशुद्ध नहीं होती, होती है तो कैसे? यह उत्तर आपको भी देना है। आप हमारा फेसबुक पेज मासूम सवाल, इंस्टाग्राम हैंडल मासूम सवाल, फॉलो कर लीजिएगा, बहुत सारी जानकारियाँ उसमें मिलेगी। फिल्म करीब मई के आसपास में रिलीज़ कर रहे हैं हम, तो आप देख लीजिए, इसके बारे में जानकारी ले लीजिए और आप लोगों के भी आसपास थिएटर में रिलीज़ करेंगे। इसलिए यह मैं यहाँ पर इसलिए बता रहा हूँ, आप लोग स्त्रियाँ किसी भी अवस्था में दीपक जलाएं, आप कभी भी अशुद्ध नहीं होती हैं। जाइए, निश्चिंत रहिए। और अगर कोई कहता है कि अशुद्ध हो तो दिखाओ और सिद्ध करो, सिद्ध करो, तुरंत सिद्ध करवाइएगा और खींच खींच के दीजिएगा। क्या दीजिएगा मैं बताऊंगा नहीं, वो आप समझदार समझदार हैं माताएं बहनें, क्या खींच खींच के देना वो आप दे लीजिएगा और चढ़ लीजिएगा, नोटवा पकड़ के एकदम मसमसा दीजिएगा चढ़ करके, किचकिचाई के हमरे के यहाँ बोले हट हट। चलिए बिंदास रहिए एकदम, हर कदम पर इतना हंसिए मस्त होकर के कि तनाव जाए तेल लेने। तेल किसका होगा ये हमने बता दिया। 21 तारीख से 28 तारीख महातांत्रिक अनुष्ठान है भैया, और ये अनुष्ठान होलाष्टक महाअनुष्ठान है, इसमें आपको सम्मिलित होना है। अगर किसी के ऊपर प्रेत बाधा है, कुंडली में अष्टम द्वादश का संबंध है, छठे और अष्टम का संबंध है, छठे और अष्टम के साथ शनि राहु का संबंध है, बारहवें का संबंध शनि राहु के साथ है, लग्नेश का संबंध शनि राहु के साथ है, तो आप जरूर इस अनुष्ठान में सम्मिलित होइएगा। फिलहाल के लिए अपने astrofriend को अनुमति दीजिएगा। बिंदास रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे।